गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स तो आज हम रीड करेंगे क्लास सेकेंड का इंग्लिश मीडियम का साइंस साइंस की जो बुक है आपकी, उसका चैप्टर टेन और जो आपका टाइटल है वो है वाटर चैप्टर नेम। तो इसका हमारा फ़र्स्ट पार्ट कंप्लीट हो चुका था। आज हम रीड करेंगे अपना सेकेंड पार्ट। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ से ये हमारा यहाँ तक हो गया था साल्टी तक। उसके बाद हमें यहाँ से बताना था तो रैन जो आपके वाटर होते हैं सोर्स कहाँ कहाँ से होते हैं? एक तो रैन होता है जो बारिश होती है, आप लोग जानते होंगे कि बारिश होती है तो पूरे खेतों में पानी आता है, ठीक है? और गड्ढों में कहीं गड्ढे होते हैं, उसमें भी होल्स में भी सारे पानी भर जाते हैं, कुएँ में भर जाते हैं। ऐसे सब तरीके की जगहों पर जहाँ जहाँ थोड़ा स्पेस होता है, जहाँ पे पानी रुक सकता है, टिक सकता है, वहाँ पर पानी क्या होते हैं, वहीं पर टिक जाते हैं, वहाँ भर जाते हैं। एक रैन इस इस चीज़ से हमें सोर्स मिल गया। एक होता है रिवर। रिवर से भी हमें बहुत हेल्प मिलती है। अगर किसी का खेत रिवर के पास होता है तो वो आसानी से हैंड पंप लगा, वो लगा के बोरिंग हुई या कुछ और भी चीज़ें पाइप वाइप लगा के कुछ करके वो आसानी से अपने खेतों में पानी ले जा सकता है। फिर आपका होता है स्ट्रीम, ठीक है, ये आपकी स्ट्रीम हुई, झीलें हुई, छोटी छोटी सी होती हैं, तो इनसे भी हमें हेल्प मिल जाती है। फिर आपका हैंड पंप हुआ, हैंड पंप आप जानते हैं सभी के घरों में है और इससे बहुत हेल्प मिलती है। पानी में हर चीज़ में हमें हेल्प मिलती है। घर के जितने भी काम करने होते हैं, कपड़े धुलने में, खाने, खाना बनाने में और भी पानी को पीने में, जानवरों को देने में, इस सब में मतलब एनिमल्स के लिए भी और आपके घर के लोगों के लिए भी, सबके लिए बहुत हेल्पफुल होता है। इसका पानी हम लोग पीते हैं। उसके बाद आता है वेल, मीन्स कुआँ। तो पहले के ज़मानों में कुएँ का बहुत ज़्यादा मतलब हेल्प थी, उससे लोग कुएँ का ही पानी पीते थे, क्योंकि पानी वैसे तो किसी को वहाँ ज़्यादातर नल लगे नहीं हुए होते थे, तो एक कुआँ रहता था, उसी से आप लोगों ने मूवी में भी देखा होगा या जिसके वहाँ पुराने लोग होंगे वो बताते होंगे कि कुएँ से पहले पानी निकाल कर पिया जाता था। तो ये भी वाटर का ही सोर्स है, ठीक है। तो आपको अगर कोई आपसे पूछता है कि क्या क्या सोर्सेज होते हैं वाटर के, तो आप रैन कह दीजिए, स्ट्रीम कह दीजिए, river, hand pump and well, ठीक है। ये सब आपके वाटर के सोर्स होते हैं। चलिए अब हम नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं अपने। ये हमारा है हाउ वाटर बिकम्स डर्टी, मतलब पानी कैसे गंदा हो जाता है उसके बारे में हमको बताना है। तो किस तरीके से गंदा होता है पानी, तो चलिए जानते हैं। Water from ponds, lakes, rivers and wells is not clean. मतलब जो आपके पानी होते हैं कहाँ के, तालाबों के, झीलों के और नदियों के और कुओं के, ये सब क्लीन नहीं होते, साफ नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते उसे आगे हमें पता चलेगा क्यों नहीं साफ होते हैं। It contains dirt, dirt and germs. ये क्या, इनके अंदर क्या पाया जाता है, इनके अंदर जो होते हैं कंटेन होते हैं वो डर्ट होता है, मतलब गंदगी होती है, और जर्म्स और कीटाणु होते हैं, ठीक है। कीटाणु बहुत हार्मफुल होते हैं।
फिर आपका उसके बाद drinking this water can make us sick, मतलब इस पानी को पीने से हम क्या पढ़ सकते हैं, हम बीमार हो सकते हैं, सिक हो सकते हैं, ठीक है। तो अगर आप बीमार नहीं होना चाहते तो इस तरीके के पानी में कभी ना पैर डालें, ना हाथ डालें और ना नहाएँ और ना कभी ऐसी मतलब कंडीशन ना आए कि आपको इसका पानी पीना पड़े, क्योंकि ये बहुत हार्मफुल है। Look at the following picture. अब आप पिक्चर देखेंगे जो नीचे दी गई हैं पिक्चरों को। Think how water become dirty, और आप सोचिए कि कैसे पानी गंदा हो जाता है, कैसे गंदे हो जाते हैं, उसके बारे में देखते हैं। तो पहला तो आपका है वेस्ट वाटर फ्रॉम फैक्ट्रीज। जो आपके वेस्ट निकलते हैं, वेस्ट होते हैं, मतलब गंदगियाँ होती हैं फैक्ट्री की, जो फैक्ट्रियों में आपके जैसे शक्कर बनती है, शराब बनती हैं और भी कई तरीके के सामान मटेरियल बनते हैं, बनाए जाते हैं, तो उसमें से गंदगी जितनी निकलती है वो सारी गंदगी किसमें आती है, वाटर में आती है, मतलब पानी में आती है, तालाबों में आती है। उससे भी पानी क्या हो जाता है, डर्टी हो जाता है और बहुत ज़्यादा उसमें जर्म्स हो जाते हैं, कीटाणु हो जाते हैं, जिससे वो हमारे बॉडी के लिए ठीक नहीं होता है। उससे हम हमारी तबीयत ख़राब हो जाती है, हमें पोलियो हो जाता है और भी कई तरीके की बीमारियाँ हमसे हम हमको हो जाती हैं। फिर दूसरा आपका है एनिमल बाथिंग। दूसरा क्या है, एनिमल बाथिंग मतलब जानवरों को नहलाना। जानवर पता नहीं कहाँ गंदी गंदी जगहों पर रहते हैं, क्या उनके अंदर कितनी गंदगियाँ लगी होती हैं। उनको जब पानी में नहलाया जाता है उससे भी उनके बॉडी की, शरीर की जितनी भी गंदगी होती है वो सारी की सारी पानी में चली जाती है। उससे भी पानी क्या हो जाता है, डर्टी हो जाता है। तो ये हमारे दो हो गए टॉपिक। अब हम आते हैं तीसरे पॉइंट पे अपने वॉशिंग। वॉशिंग मतलब कपड़े धोने से, ठीक है। कपड़े हमारे गंदे होते हैं, डर्टी होते हैं, उन्हीं कपड़ों को हम किसमें धुलाते हैं, मतलब धोबी को दे के, धोबी को देते हैं और धोबी किसमें धुलता है, तालाबों में, नदियों में धुलता है। तो उससे भी तालाब का, नदी का पानी क्या हो जाता है, गंदी, गंदा हो जाता है। इस तरीके से भी पानी गंदा होता है। अब हम आते हैं अपना लास्ट जो बचा हुआ है, थ्रो गार्बेज, मतलब कूड़ा करकट फेंकने से भी पानी क्या होगा, गंदा ही होगा, क्योंकि गंदगी आप फेंक रहे हैं ना कि अच्छी चीज़, दवाएँ फेंक रहे हैं, दवाएँ डाल रहे हैं कि पानी उससे क्लीन हो सके, ना कि उसकी सफाई कर रहे हैं, ना साफ करवा रहे हैं। आप उसको क्या कर रहे हैं, गंदा ही कर रहे हैं। हर रीज़न से, हर तरीके से आप पूरे में देखेंगे तो आपने पानी को गंदा ही किया है, ना कि उसे साफ रखा है। अगर आपने उसे साफ रखा होता तो आज ये पानी पीने के लायक होता, लेकिन किसी ने उसे पीने के लायक छोड़ा ही नहीं है। इधर वेस्ट फेंके जा रहे हैं, इधर एनिमल्स को नहलाया जा रहा है, यहाँ कपड़े धुले जा रहे हैं, यहाँ गार्बेज को फेंका जा रहा है, कूड़ा करकट डाला जा रहा है, तो उससे पानी क्लीन नहीं होगा, ठीक है। वो हमारे लिए हार्मफुल ही होंगे और जिससे हमें कई तरीके की बीमारियाँ भी हो सकती हैं।
In the picture water from the factory is following into the river. मतलब आपने पिक्चर में देखा कि पानी में फैक्ट्री के जितने भी मतलब फैक्ट्री से कैसे पानी में गंदगियाँ चली जाती हैं, जो पानी होते हैं। तो आपने देखा कि कैसे फैक्ट्रियों से गंदे पानी, गंदी चीज़ें या पानी निकल कर नदियों में कैसे किस तरीके से बहते हैं। फिर आपने देखा people are washing their clothes, लोग अपने कपड़े को वॉश करते हैं, उसमें धुलते हैं, उससे भी गंदगी होती है। एंड बाथिंग देयर एनिमल्स, और अपने जानवरों को नहलाते हैं, जिससे उससे भी गंदगी होती है। They also throw garbage into the river, और वे कूड़ा करकट को, गंदगी को भी रिवर में फेंकते हैं, नदी में डालते हैं। This water is not safe for us for use. This water, ये जो पानी होता है ये हमारे लिए क्या होता है, सेफ नहीं होता है, हम इसे यूज़ नहीं कर सकते हैं। मतलब अगर हम इसे यूज़ करेंगे तो ये हमारे लिए बहुत हार्मफुल होगा, इससे हमें कई बीमारियाँ होंगी, बुखार होंगे, तबीयत ख़राब होगी और हम कई दिनों तक बिस्तर पर पड़े रहेंगे। तो इस ऐसा ना करें। ये सारी चीज़ें जो पिक्चर में आपने देखी है, ऐसा कोई करता है तो उसे रोकें, मना करें और अपने पानी को डर्टी होने से बचाएँ। अब हमारा सेकंड टॉपिक जो है क्लीन वाटर, साफ पानी। अब पहला तो हमने जाना कि पानी कैसे गंदा होता है, अब मतलब कैसे गंदा होता है, अब जानेंगे कि साफ पानी क्या होता है। ठीक है, चलिए रीड करते हैं। तो क्लीन वाटर अब चलिए स्टार्ट करते हैं। We must drink clean water. हमें कैसा पानी पीना चाहिए? हमें साफ पानी पीना चाहिए जिसमें कोई कीटाणु ना हो, कोई जर्म्स ना हो, कोई तरीके की गंदगी ना हो, उसमें मिट्टी के कण ना हो, ऐसी सारी चीज़ें ना हो। और हमेशा पानी को देख कर पिएं कि अगर कोई ला कर देता है तो सबसे पहले आप ग्लास के अंदर देखिए कि उसमें कोई गंदगी है कि नहीं है, वो साफ़ है कि नहीं, उसके बाद पीजिए। ये नहीं कि कोई ला के दे रहा है और आपने फटाक से उसे पी लिया, तो वो आपके लिए हार्मफुल हो सकता है बिना देखे पानी को पीना। We can make water clean by boiling it for twenty minutes. तो हम बॉइलिंग करना मतलब उबालना, ठीक है। तो हमें वाटर को क्लीन करने के लिए 20 मिनट तक उसे गर्म करना चाहिए, उसके बाद उसको पीना चाहिए। Boiling kills germ in the water, मतलब पानी को गर्म करने से उसके जितने भी जर्म्स होते हैं, जितनी भी गंदगियां होती हैं, वो पानी में ही क्या होती हैं, मर जाती हैं, ठीक है। तो वो ख़त्म हो जाती हैं और फिर जब हम उसे पियेंगे तो वो हमारा फ्रेश पानी होता है, क्लीन वाटर होता है, जिसको पीने से हमें कोई भी बीमारी, कोई परेशानी हमारे बॉडी को नहीं होगी। We can also clean water by using a water filter. मतलब वी कैन आल्सो क्लीन, हम मतलब पानी को कैसे क्लीन कर सकते हैं, बाय यूजिंग, अगर हम यूज़ करें ए वाटर फिल्टर। ये आपका वाटर फिल्टर, आई होप कि ज़्यादातर लोगों के घरों में ये है, ठीक है? और लोग लगवाते हैं क्योंकि आजकल इतनी ज़्यादा बीमारियाँ सबको होने लगी, हार्ट प्रॉब्लम हुई या आपकी स्टमक प्रॉब्लम हुई, लीवर प्रॉब्लम हुई, तो बहुत ऐसी चीज़ें होती हैं, यूरिन में प्रॉब्लम हो जाती है, तो सब लोग को डॉक्टर यही एडवाइस देते हैं कि आप अपने घर में क्या लगवा लीजिए, फ़िल्टर लगवा लीजिए। जो वाटर फ़िल्टर आप लगवा लेंगे, पानी उससे क्लीन आएगा। और वही कहते हैं सब लोग, आरओ भी लगता है, एक्वा भी रहता है, वाटर फ़िल्टर जो कहना आप कह सकते हैं। तो सबके वहाँ ये लगा होता है जिससे कि पानी क्लीन आता है। थोड़ा आ, आपने पानी अगर पिया होगा तो आप जानते होंगे कि इसका पानी जो होता है वो थोड़ा कड़वा टाइप का लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि उससे जितने भी जर्म्स होते हैं, जितनी भी गंदगियाँ होती हैं, सब निकल जाती हैं और पानी एकदम प्योर हो जाता है, जिससे वो क्या हो जाता है, थोड़ा कड़वा लगता है। तो वाटर फ़िल्टर का भी हम यूज़ करके पानी को क्या कर सकते हैं, क्लीन कर सकते हैं। इन सिटीज़, शहरों में पीपल गेट टैप वाटर, लोग कैसा मतलब पानी कैसा यूज़ करते हैं टैप वाटर का इन their homes, अपने घरों में। Tap water is safe to drink, मतलब टैप वाटर जो होता है वो सेफ होता है पीने के लिए, बहुत सही होता है। It is cleaned in the water works, और ये क्या, क्या क्लीन करता है, water works before it is supplied to home, और इसको घर में सप्लाई करने से पहले ही इसे क्लीन किया जाता है। और वाटर वर्क्स इसे कहते हैं, क्लीन करना मतलब it is clean, इसे साफ करा जाता है इन द वाटर वर्क्स, घर के कामों की तरह, घर के पानी के वाटर वर्क्स की तरह। उसके बाद सप्लाई करने से पहले आप वाटर वर्क को अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें, इसको भी आप अगर जानते होंगे इसे साफ़ करना तो आप घर पे साफ़ कर सकते हो, बट अगर आपको नहीं पता तो आप इसके मैकेनिक को बुला के, जो इसे करते हैं लगाते हैं, उन्हें बुला के आप इसे साफ़ करवा सकते हो। अगर आपको मतलब पंद्रह दिन पे करवाइए, एक महीने पे करवाइए, जैसा आपको ठीक लगे, जिस हिसाब से आपका आरओ अच्छा चलता हो, ख़राब चल रहा है, उसी तरीके से आप करवा सकते हैं। उसके बाद आपका आता है लास्ट टॉपिक जो आपका है सेविंग वाटर, मतलब पानी को हमें बचाना चाहिए, सेव करना चाहिए, ठीक है। सबसे मेन तो यही है। लोग क्या करते हैं, टोटी ऑन कर दिए, छोड़ दिए, पानी गिरता रह गया, कोई परवाह नहीं। बाथरूम में जा रहे हैं, ऑन कर दिए, दो बाल्टी चार बाल्टी गिर गया, कोई वो नहीं। किचन में ऑन कर दिए, खुला है, टोटी छोड़ के चले गए, पानी गिरता रह गया। तो इस तरीके से पानी क्या हो जाता है, वेस्ट होता है, ठीक है। और हमें वाटर को वेस्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि हमारे लाइफ में वाटर की बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है और हमें वाटर को ज़्यादा से ज़्यादा सेव करना चाहिए। Water is very useful for all living things, मतलब जो आपका वाटर है सभी जो लिविंग थिंग्स होती हैं सबके लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होता है। We must not waste it, हमें इसे वेस्ट नहीं करना चाहिए, मतलब इसे हमें ख़राब या बर्बाद नहीं करना चाहिए। We must turn off tap after use, we must turn off, हमें बंद करना देना चाहिए टैप मतलब टोटी को आफ्टर यूज, प्रयोग के बाद, मतलब हमें यूज़ करने के बाद टोटी को अच्छे से बंद कर देना चाहिए।
When it rain जब बारिश होती है we should collect rain water in buckets तो हमें रेन वाटर को कलेक्ट कर लेना चाहिए मतलब उसे इकट्ठा कर लेना चाहिए एक बास्केट में ड्रम्स में और टैंक्स में मतलब ड्रम में चाहे करिए, चाहे टैंक्स में करिए या बास्केट में कलेक्ट कर लीजिए। This water can be use for bathing और इसी पानी का यूज़ आप करिए किसमें? नहाने के लिए वॉशिंग कपड़े धोने के लिए एंड वाटरिंग प्लांट्स और पौधों को पानी देने के लिए। आप इस पानी का यूज़ कर सकते हो, ठीक है? तो collecting and using rain water is one way of saving water मतलब कलेक्ट करना, इकट्ठा करना एंड यूजिंग और उसका, उसको यूज़ करना, प्रयोग करना रेन वाटर मतलब वर्षा के जल को रेन वाटर को कलेक्ट करना और उसका उपयोग करना इज़ वन वे ये एक तरीका हो सकता है सेविंग वाटर पानी बचाने का। अगर आप पानी को बचाना चाहते हो तो वर्षा के जल को रेन वाटर को कलेक्ट करिए और उसी का यूज़ इन सारी चीज़ों में करिए। इससे आप वाटर को सेव कर सकते हो। तो I hope कि ये वीडियो आपको समझ में आया, आपने इससे सीखा हो, जो आपका टॉपिक था हमारा हाउ वाटर बिकम्स डर्टी फिर आपका था क्लीन वाटर उसके बाद हमने बताया सेविंग वाटर मतलब पानी के बचाव के बारे में, उसे साफ़ करने के बारे में और कैसे वो गंदे हो जाते हैं उसके बारे में भी। तो ये चैप्टर हमारा यहीं पर क्लोज होता है। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगे और आप इससे और भी ज़्यादा सीखें और जो गलतियाँ इसमें बताई गई हैं कि क्या क्या नहीं करना चाहिए वो आप उसे दोहराएँ ना और उसे अच्छे से उसे फॉलो करें। नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर आपका रीड कराया जाएगा। फ़िलहाल के लिए इसे अच्छे से लर्न करें, रीड करें।